दोस्तों, यदि आप लोग रोहित शर्मा को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों, आपकी मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स में से कौन सी फेवरेट टीम है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज IPL 2022 का तैंतीसवां मुकाबला खेला जा रहा है। मुंबई के डी वाई पाटिल स्टेडियम में लीग की दो सबसे सफल टीमें मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स आमने सामने हैं। पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस और चार बार की विजेता चेन्नई सुपर किंग्स के लिए मौजूदा सीजन निराशाजनक रहा है। दोनों टीमें छह-छह मुकाबले खेलने के बाद अंक तालिका में निचले पायदान पर हैं। चेन्नई सिर्फ एक चेन्नई को सिर्फ एक जीत मिली है, तो वहीं मुंबई को अभी तक एक भी जीत नहीं मिली है। चेन्नई की टीम नौवें स्थान पर है और मुंबई की टीम दसवें स्थान पर है। दोनों टीमों का प्रदर्शन बहुत ही खराब रहा है, बहुत ही निराशाजनक रहा है। जबकि ये टीमें पिछले विगत वर्षों की चैंपियन टीमें हैं, लेकिन ये सीजन बहुत ही ज़्यादा खराब रहा है। दोस्तों, आज चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान रविंद्र जडेजा ने टॉस जीतकर मुंबई के खिलाफ पहले गेंदबाजी का फैसला किया है। और दोनों टीमों में यदि बदलाव की बात की जाए, खिलाड़ियों के बदलाव की बात की जाए, तो चेन्नई में आपको दो बदलाव देखने को मिलेंगे और वहीं मुंबई में आपको तीन बदलाव देखने को मिलेंगे। दोस्तों, आज के मैच में मुंबई इंडियंस की काफी खराब शुरुआत रही। टीम के कप्तान रोहित शर्मा बिना खाता खोले पवेलियन लौट गए, सिर्फ जीरो पर आउट हो गए। उन्हें मुकेश चौधरी ने पहले ही ओवर में मिचेल सेंटनर के हाथों कैच करा दिया और ईशान किशन भी इस मैच में कुछ भी नहीं कर पाए और जीरो पर आउट हो गए। मुकेश चौधरी ने अपने पहले ही ओवर में मुंबई इंडियंस को बैकफुट पर धकेल दिया। उन्होंने दूसरे ओवर की दूसरी गेंद पर रोहित शर्मा और पांचवीं गेंद पर ईशान किशन को आउट कर दिया। दोनों खिलाड़ी खाता खोले बगैर पवेलियन लौट गए, जबकि इन दोनों खिलाड़ियों के ऊपर मुंबई इंडियंस की टीम टिकी हुई है। यानी कि इस मैच में मुंबई इंडियंस के दोनों धाकड़ बल्लेबाज बिना खाता खोले हुए पवेलियन लौट गए। और दोस्तों, अगले ओवर में मिचेल सेंटनर के ओवर में सूर्य कुमार यादव और ब्रेविस को एक जीवनदान मिला। सूर्य कुमार यादव की स्टंपिंग और ब्रेविस का कैच छूट गया। उसके बाद यदि बात की जाए तो मुकेश को तीसरी सफलता भी इस मैच में मिल गई। मुकेश चौधरी ने अपने दूसरे ओवर में मुंबई इंडियंस को तीसरा झटका दे दिया। मुकेश ने इस ओवर में डेवाल्ड ब्रेविस को अपना शिकार बनाया। उन्होंने ओवर की आखिरी गेंद पर ब्रेविस को धोनी के हाथों कैच करा दिया। ब्रेविस सिर्फ चार रन बनाकर आउट हो गए। तीन ओवर के बाद मुंबई इंडियंस का स्कोर तेईस पर तीन था। ये जो पावर प्ले रहा ये पूरी तरह से चेन्नई के नाम रहा और इस मैच में सबसे ज़्यादा चेन्नई ने कैच छोड़े, जबकि मुंबई इंडियंस की खराब शुरुआत भी रही और बहुत सारे खिलाड़ियों को इस मैच में जीवनदान मिला। इस मैच में तिलक वर्मा को भी एक जीवनदान मिला। चेन्नई सुपर किंग्स की फील्डिंग काफ़ी खराब रही। टीम ने तीन कैच छोड़े, इस बार तिलक वर्मा को दो के स्कोर पर जीवनदान मिला। मुकेश चौधरी के तीसरे ओवर की पहली गेंद पर तिलक के बल्ले का बाहरी किनारा लगा और गेंद स्लिप में ब्रावो के पास गई, लेकिन उन्होंने कैच छोड़ दिया। और इस मैच में मुंबई इंडियंस की तरफ से सूर्य कुमार यादव ने 32 रन बनाए। सूर्य कुमार यादव ने 21 गेंदों में 32 रन बनाकर आउट हो गए। सूर्य कुमार यादव को सेंटनर ने मुकेश चौधरी के हाथों कैच करा दिया और मुंबई इंडियंस का स्कोर 8 ओवर के बाद उनचास पर 4 था। यानी कि मुंबई इंडियंस की शुरुआत आज के मैच में काफी खराब रही। मुंबई इंडियंस ने अपने 50 रन 9 ओवर में पूरे कर लिए। 9 ओवर के बाद मुंबई इंडियंस का स्कोर बावन पर 4 था और इसके बाद चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान रविंद्र जडेजा ने मैच का दूसरा कैच छोड़ दिया। यानी कि इस, इस मैच में मुंबई इंडियंस को बहुत सारी जीवनदान मिले। इस बार उन्होंने ऋतिक शौकीन का आसान कैच छोड़ दिया। उन्होंने सेंटनर की गेंद पर शौकीन को 14 के स्कोर पर जीवनदान दे दिया। 12 ओवर के बाद मुंबई इंडियंस का स्कोर चौहत्तर पर 4 था। मुंबई इंडियंस का पांचवा विकेट शौकीन के रूप में गिरा, जो कि 25 रन बनाकर आउट हो गई। टीम ने 100 रन के अंदर अपना पांचवा विकेट भी गंवा दिया। इस बार ड्वेन ब्रावो ने अपने पहले ही ओवर की तीसरी गेंद पर ऋतिक शौकीन को 25 के स्कोर पर उथप्पा के हाथों कैच करा दिया। मुंबई इंडियंस ने शुरुआती विकेट गंवाने के बाद तिलक वर्मा और ऋतिक शौकीन की अहम साझेदारी के बदौलत अपने 100 रन पूरे कर लिए। इस मैच में पोलार्ड एक बार फिर से नाकाम रहे। पोलार्ड सिर्फ 9 गेंदों में 14 रन बनाकर आउट हो गए और तिलक वर्मा ने इस मैच में अर्धशतक लगाया। तिलक वर्मा को शुरुआत में सिर्फ 2 रन पर एक जीवनदान मिला था, जिसका उन्होंने भरपूर फायदा उठाया। तिलक वर्मा ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए आईपीएल कैरियर का अपना दूसरा शतक पूरा कर लिया। वर्मा ने 42 गेंदों में अपनी 50 पूरी की। 19 ओवर के बाद मुंबई इंडियंस का स्कोर एक सौ उनतालीस पर 7 था और मुंबई इंडियंस ने इस मैच में टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर के बाद 7 विकेट के नुकसान पर 155 रन बनाए। चेन्नई सुपर किंग्स को सीजन की अपनी दूसरी जीत हासिल करने के लिए 156 रन बनाने होंगे। मुंबई की तरफ से तिलक वर्मा ने सर्वाधिक रन बनाए, वहीं चेन्नई की तरफ से मुकेश चौधरी सबसे सफल गेंदबाज रहे। तो दोस्तों ये थे पहली इनिंग के कुछ हाईलाइट टर्निंग पॉइंट जिनको मैंने आपको बता दिया। यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।